दोस्तों वीडियो में क्लिक करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम इस फोटो का आपको एग्जांपल दिखा देता हूं, यानी इसका बिफोर और आफ्टर दिखा देता हूं। देख सकते हो फोटो पहले अभी किस प्रकार से है और एडिट करने के बाद फोटो कुछ इस प्रकार से होने वाला है। दोस्तों अगर आप कुछ इस टाइप का फोटो बनाने के लिए सीखना चाहते हो अपने Photoshop में, तो बहुत ही आसानी से मैं आपको आज सिखाने वाला हूं कि Photoshop में आप फोटो को कुछ इस टाइप से एडिट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक फॉलो कर लेते हो तो कुछ इस टाइप से आप किसी भी Photoshop में किसी भी फोटो को एडिट करने के लिए सीख जाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और Ritesh BNK YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अभी हमारा यहाँ पर Photoshop ओपन है और सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम उस फोटो को अपना ओपन कर लेता हूँ। फोटो को ओपन करने के लिए दोस्तों सिंपली आपको फाइल में क्लिक करना है और ओपन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको वो उस फोटो को ओपन कर लेना है जिस फोटो को आप एडिट करना चाहते हो अपने Photoshop में। तो मेरे पास ये वाला फोटो है और इसको मैं सेलेक्ट किया और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो फोटो है वो ओपन हो चुका है। उसके बाद सबसे पहले मैं अपना लेयर पैनल को ओपन करूँगा अपने Photoshop में। तो सबसे पहले आपको विंडो में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मिलेगा आपको लेयर और इस लेयर पैनल को ओपन करने के लिए आप शॉर्ट कमांड को भी यूज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे F7 लिखा हुआ है। तो अभी सिंपली मैं इस लेयर पैनल के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। साइड में आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका लेयर पैनल ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपका लेयर भी दिख रहा है। अगर आपका यहाँ पर ये जो लेयर है ये अगर आपका कुछ इस प्रकार से इतना छोटा दिख रहा है या इतना छोटा दिख रहा है तो यहीं पर आपको लेयर पैनल में राइट क्लिक करके यहाँ पे लार्ज वाले थंबनेल पे क्लिक कर देना है कि जिससे आपका जो ये थंबनेल है वो आपका यहाँ पे बड़ा दिखने लगेगा। तो चलिए मैं आपको अब बताता हूँ कि कैसे आप इस फोटो को अब एडिट करेंगे। सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, इस लेयर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा डुप्लीकेट लेयर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको बैकग्राउंड कॉपी का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको 1 लिख देना है और यहाँ से सिंपली ओके कर देना है। तो यहाँ पर आपका एक लिख करके यहाँ पर एक लेयर बन जाएगा। और दोबारा से इस लेयर के ऊपर यहाँ पे जो सबसे ऊपर में लेयर है इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाएगा डुप्लीकेट लेयर करने का, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और इस बार हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको 2 लिख देना है और उसके बाद ओके कर देना है। तो यहाँ पर देखेंगे कि 1 और 2 यहाँ पे लेयर हमारा बन चुका है। सबसे फर्स्ट वाला लेयर को आपको सेलेक्ट कर देना है और ऊपर वाला लेयर को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एडजस्टमेंट लेयर वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको सॉलिड कलर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है कि यहाँ पे थोड़ा सा क्रीम कलर को सेलेक्ट कर लेना है या आप थोड़ा वाइट कलर को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ से थोड़ा क्रीम कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कि इसका कोड भी आपको दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि अब मैं यहाँ पे बढ़ा के दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पर ये जो कोड है FFE5D6, ये अगर आप टाइप कर देंगे अपने कलर पैनल में तो यही वाला सेम कलर आ जाएगा। उसके बाद सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है और उसके बाद अपने कीबोर्ड में कंट्रोल I press करना है। और उसके बाद यहाँ पे लेयर में देखेंगे कि यहाँ पर आपको दो थंबनेल दिखाई देंगे। एक तो यहाँ पर जो आपने लेयर सेलेक्ट किया है वो हो गया, और यहाँ पे साइड में आपका यहाँ पे व्हाइट कलर का एक आपको यहाँ पे थंबनेल दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर व्हाइट वाले कलर पे, और अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस आई प्रेस करना है, जिससे कि आपका जो ये फोटो है आपका यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे टूल्स बार में आपको यहाँ पे ब्रश टूल को सेलेक्ट कर लेना है और राइट क्लिक करके यहाँ पे ब्रश वाले को ही सेलेक्ट करना है, ब्रश टूल। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो ब्रश का साइज है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है दोस्तों, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो यहीं पर आपको फोटो के ऊपर राइट क्लिक करना है। यहाँ से इसका साइज को आप बढ़ा सकते हैं, तो देख सकते हो कि हमारा साइज यहाँ से बढ़ चुका है। और यहाँ पर आपको सॉफ्ट ब्रश ही लेना है दोस्तों, तो मैं यहाँ से सॉफ्ट ब्रश ले चुका हूँ, थोड़ा सा इसका हार्डनेस कम कर लूँगा और उसके बाद यहाँ से मैं इसको इस प्रकार से पेंट करना शुरू करूँगा। थोड़ा सा आपको पेंट कर लेना है सेंटर में और उसके बाद यहाँ पे ऊपर वाले ब्लेंडिंग मोड में जाना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सॉफ्ट लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सॉफ्ट लाइट वाले ऑप्शन पे लेके जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से आपका यहाँ पे फोटो में इफेक्ट लग जाएगा। और क्या करना है कि फोटो को जूम करके इस प्रकार से आपको अपना यहाँ पे फेस में इस प्रकार से अपना ब्रश को चलाना है, जिससे कि आपका जो फेस है वो थोड़ा सा देख सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा फेस जो है आपका क्लीन हो चुका है। लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पर इस प्रकार से ध्यान दे करके आपको इसमें ब्रश चलाना है, ताकि थोड़ा सा इसमें बाल वगैरह बचा करके ब्रश करना है और ताकि आपका देखने में प्रोफेशनल लगे और रियलिस्टिक लगे। तो थोड़ा सा ब्रश को ही चलाना सबसे ज़्यादा इसमें इम्पोर्टेंट है दोस्तों। दोस्तों मैं आपको एक बात और इम्पोर्टेंट बता देना चाहता हूँ कि अगर आपके पास कोई भी वर्जन का फोटोशॉप हो तो यहाँ पर सेम ट्रिक को अप्लाई करेंगे, आपका काम हो जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि मेरा फोटोशॉप कोई दूसरा है आपका कोई दूसरा है तो नहीं होगा, सभी के फोटोशॉप में ऐसा ही ऑप्शन आपको मिलेगा। और मैं जो ये ऑप्शन बता रहा हूँ सेम ऑप्शन आप किसी भी फोटोशॉप में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो डिफरेंस दोस्तों, पहले और अभी, पहले और अभी। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा इसका फेस का जो क्लीनिंग है वो थोड़ा और एनहेंस करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। अपने कीबोर्ड में आपको कंट्रोल को होल्ड करके रखना है, यानी अपने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन को दबा के रखना है। और यहाँ पर ये जो व्हाइट कलर वाला जो फेस का जो आपका एक मास्क बन चुका है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इससे ये होगा कि आपका जो फेस है वो इस प्रकार से सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद नीचे में यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेलेक्टिव कलर का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सेलेक्टिव कलर ओपन हुआ है यहाँ पर आपको रेड को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ऑटोमेटिक पहले से सेलेक्ट है हमारा। तो उसके बाद नीचे वाला जो ब्लैक वाला जो ऑप्शन है इसको इस प्रकार से आगे बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे कि फेस का जो स्किन है वो थोड़ा और ज़्यादा वाइटनेस हो चुका है। उसके बाद रेड वाले कलर पे क्लिक करके यहाँ पे येलो वाले कलर को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद फिर से ब्लैक वाले ऑप्शन को थोड़ा आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देख सकते हो कि फेस आपका बहुत ही ज़्यादा क्लीन हो चुका है। चलिए मैं थोड़ा सा इसका फेस का टोनिंग करने के लिए बताता हूँ। थोड़ा सा आप इसका टोन को मैनेज रख सकते हैं। एक बार फिर से आपको कंट्रोल को होल्ड करके इस फेस वाले मास्क पे क्लिक कर देना है और उसके बाद एडजस्टमेंट लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लेवल का एक ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे लेवल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको 3 चैनल मिलेंगे। तो फिर बीच वाला जो चैनल है यहाँ पे इस प्रकार से आगे बढ़ाएंगे तो आपका जो फेस है वो थोड़ा सा और ज़्यादा लाइट हो जाएगा और थोड़ा सा इधर पीछे वाला करेंगे तो थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ा देगा आपका फेस का। तो इस प्रकार से आपको बीच वाला को थोड़ा कम कर देना है और साइड वाला को ही बढ़ा लेना है, ठीक है। और इधर से आप करेंगे थोड़ा सा ये और फोटो को क्या कहते हैं कि थोड़ा लाइट कम करेगा। इस प्रकार से आपको मैनेज करके इसको इस प्रकार से बढ़ा लेना है, ठीक है। और अभी यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर मेरा ये पूरा काम हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे और कुछ इस प्रकार से ऊपर वाले को सेलेक्ट करना है, यानी कि शिफ्ट को प्रेस करके इस प्रकार से ऊपर वाले लेयर को, यानी कि 2 नंबर वाला लेयर और यहाँ पे जितने भी इफेक्ट्स है इन इफेक्ट को सेलेक्ट कर लिया हमने शिफ्ट को प्रेस करके, और अपने कीबोर्ड में कंट्रोल जी प्रेस करना है जिससे कि यहाँ पर ये ग्रुप बन जाएगा आपका लेयर। और उसके बाद देख सकते हो कि पहले फोटो कैसा था और अभी कैसा है। और यहाँ पर आप एक्शन पैनल जो देख पा रहे हो, अगर आप ये Action File Download नहीं किया है तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख करके आप इस एक्शन फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। और अब आपको क्या करना है, अगर आप इसको सेव करना चाहते हो तो उससे पहले यहाँ पे लेयर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे फ्लैटन इमेज पे क्लिक कर दीजिए, फोटो आपका सिंगल लेयर बन जाएगा। और अगर इसका आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो दोस्तों तो यहाँ पर ये जो एक्शन फाइल देख पा रहे हो दोस्तों, ये एक्शन फाइल का वीडियो हमने बनाया है। यानी कि ये जो एक्शन फाइल है दोस्तों, सिर्फ आप इस एक्शन फाइल की मदद से 1 क्लिक में अपना बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। अब जैसे कि हमारा फोटो बनकर तैयार हो गया तो यहाँ पर देख सकते हो कि 1 क्लिक बैकग्राउंड रिमूव वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे उसके ऊपर क्लिक करेंगे देख सकते हो बैकग्राउंड आपका रिमूव हो चुका है। और यहाँ पे मैं ग्रेडियंट बैकग्राउंड लेना चाहता हूँ तो इसके अंदर ही ऑप्शन मिलेगा ग्रेडियंट बैकग्राउंड का, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे और उसके बाद सिंपली ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देख सकते हो कि बैकग्राउंड ऐड हो चुका है बहुत ही आसानी से। अगर आप इसको सेव भी करना चाहते हो तो इसी एक्शन फाइल की मदद से हम सेव कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे सेव जेपीजी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद सिंपली जहाँ पर भी इसको सेव करना चाहते हो, जैसे मैं डेस्कटॉप में करना चाहता हूँ, सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका फोटो सेव हो चुका है। फिलहाल मैं अभी क्लोज कर देता हूँ यहाँ से मैं Photoshop को। यहाँ पर आप देख सकते हो डेस्कटॉप में दोस्तों कि यहाँ पर ये हमारा पहले का फोटो था और यहाँ पर नीचे में हमारा फोटो ये एडिट वाला सेव हो चुका है। तो अगर आप दोस्तों कुछ इस प्रकार से अगर आप photo editing सीखना चाहते हो और अगर आप बैकग्राउंड रिमूवल एक्शन फाइल को डाउनलोड करना चाहते हो तो इस वाले वीडियो को देख लेना और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इस एक्शन फाइल का वीडियो को देख करके एक्शन फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।